नौवस साल के उमर में तीस साल की जवानी कैसे हसिल करें इसके लिए पनरा नियम बांध लो अभी मैं बात करने वाला हूं इस वीडियो में कि आपको जवानी कैसे रहेंगी आप नब्बे साल के हुने के बाउजित भी मैं डौटर दीपगय करूँ मनोविकार, सेख्स, रोग, सम्मोहन तथा व्यसन्न मुक्चत नियो महाराष्ट्र में पिछले 41 साल से अकोला में प्रेक्टिस कराओं हर आदमी ज्यादा साल तक जीना चाहता है, सवसाल तक जीना चाहता है मगर करना की इच्छा नहीं है क्योंकि कंफरर जों में रहना है तो आप कोन ने फैन फैने साल जीने वाले मैं और बाका रहता हुए इसका इंदासार में यादिurnyaat मुसे बताते हैं तो क्या खाते मी ते क्यों कि आप कुन है तो आप आपका डाइट है अपका खाना एंब है आपका खाना यह सब और जाता है देखिया ना कुछ भी भी मारी हो गई तब पहले खाने की इझ्छा बना जाती और जैसी बीमारी अच्छह विश्वस्त हम है इसमें क्या अंदर डालने का है वह हमको डिसाइड करना है गाड़ी पेट्रोल डालना चीह हम डालते डिसल या पानी और फिर खराब हो जाती तो चले आज मैं ऐसी पाते करने वाला हूं 15 कि जिसका यह जो 15 नियमें इसका पालण करते हैं डिफिनेटली आपकी उम्र कम दिखेंगी आप तंदुर्ज से दिखेंगे जबषा से देखेंगे मक्त दिखेंगे नमबर एक आपका डायट बहुत ही बैलन्स होना ज़रूरी है सनंटुली अहरा जिसमें बहुत घुट है वालीह होना जड़ अप आठा होना तो च्छान के नहीं खाने क है उसमें निकल जाता है तो बहुत ही अच्छा बैलंन्स जायट जिसमें फूर्ट से सव्या runners clique सब्सक्राइब बहुत जादा आपने रोटी सब्सक्राइब सब्सक्राइब काने इस दाल चावल कम नमबर दो, नमक कम से कम आपने इस्तेमाल करना शे, और नमक खाने का ही है तो सेनना नमक का इस्तेमाल करो, क्या है कि नमक हमको अच्छा लगता है खाने के लिए, मगर नमक से ब्लेड बेशर बढ़ता है, और पानी जमा होता है अपने शेरे में, वाटरी टेंशन होता है, य तो रोज एक कट्री बर सबेर एक कट्री बर शाम को आपने खाना चाहिए अपको अच्छा लगेगा और एक कट्री सबेर शाम खाते है तो आपकी सेहत बहुत अच्छे हो जाएंगी हैं दिन ठेलने के पहले खाने का है उसमें जादा फायबर रहता है विटामिन रहते है तो वह खाने का हैं नमबर पांच रात का खाना जो है वह आप ने कम खाने का है मतलब करीक परी6 साड़ेष्छे के पहले आपने रात का खाना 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 ची आई इसा बोला जाता है कि भेस्स यह वह वह एकांडर आजया जैसा करना ची दोपेर का लंच गर्फ अजय मुद् kanske ऑ शाम का खाना भीकर जैसा थे करना आत प्र जित्त पुझे आप ला सकते हैं। जितने अलग रंगी सबज आप खाएंगे उतने ज्यादा विटामिनस आपको मिलेगी उतने ज्यादा मिन्रल्स मिलेंगे और आपकी अत्से हो जाएंगी। उसमें हरी, लाल, पिली, नारंगी, ऐसी सभी का लुद सब्जाय मिलती है अलग-अलग, वो आपने खाना है और पनाने का है, नमबर साथ, रिफाइंड शुगर जो है, उसका इस्तेमाल कम से कम करना है, शुगर जो है, वो ऐसा बोला गया है कि शुगर एडिक्शन जो है, व इसी शुगर आपके बाड़ी की बढ़ जाती है, वैसे फटाक से वजन बढ़ जाएगा, और जगा-जगा शुगर फैट के रूप में जाके जमा हो जाएगे, शुगर जितनी खम गाएंगे उतना अच्छा है, उपर से तो शुगर कोई भी खाने में मिलाने कहनी है, उप नमबर आठ, खाना चबा चबा कर 32 बार खाना यह से बोला जाता है, हम क्या खता है, खाना फटा पड खा लेंगे, चबा के खाती नहीं है, तो पेट में जाने के बाद में उसको डाइजिशन के लिए बहुत जादा तकलिफ होती रहती है, तो खाना 32 बार चबा कर खाओं, और ऐसा बेस्ट है, जो पॉसिबल नहीं है, लोग करती नहीं है, कि मुझ में ही वह खाने का लिकूर बनना चारे है, खाते-खाते, मुझ में लिकूर बन kयाता है, बात में निगलना है, तो आत का काम दात नहीं करना है, number 9, खाने को माईक्रो अववन में डालके खाने क गुझन entendu या क्या डालते हैं तो माकरे वेवर की चाना खाने का नहीं धौने करना है मुंंफली तेल या सरथोका तेल जो आपके सामने निकाला जाता है डब्बे का पैकबन नहीं वो क्यांथ एस्ताइल कर assumptions खातक है तो सरथोका तेल या सरथोका तेल, मुंफली का तेल आपके सामने निकालते हैं compost और ताजय निकालते हैं तो वो लिल और ग्यारा चिल वाटर जो है एकदम ठंडा पानी वो अपने बड़े को बहुत खातक है तो चिल वाटर अवाइट करना चीए नमबर बारा खाना खाने के समय में पानी नहीं पिना है खाना खाने के आधा घंटा पहले पानी बीलो, खाना खाना खाने के आधे गंटे बाद में पानी पिना है, क्योंकि फिर हम जब पानी नहीं पिते हैं, तो अंदर जो एसड़े पेट का उसको digestion करने में आसा ही हो जाती है, जो खाना में अंदर डालते हैं, नमबर तेरा, खान तो ऐसा साबून से हाथ दोके करना चाहिए, नमबर 14 पैकेज फूड नहीं खाना चाहिए, पैकेज फूड में बहुत सारी केलेज रहती है, बहुत सारी प्रिजर रहती है और वो खाके अपनी सहत खरब हो जाती है, नमबर 15 सबजियां जो है जब आप मार्केट से लाते हैं तो धोकर सूका रहा है घर में और बाद में फिर उसको काटना है सब्जी बनाने का है, वैसी सब्जी बना जाने है क्योंकि उपर काफी सारे मेटरियल छिड़के जाते हैं उसको ताजा रखने के लिए उसको दिखने के लिए अच्छा और काफी सारे घातक दरव्य उसके और मारने के बाद में सब्जी ठीक नहीं रहती है तो उसको टालने का है सब्जिया धोकरी लेने का है तो यह 15 आटम से यह 15 आप खाने में यह अपने हैबिट उसको लगाते जिस तरह की मैंने बताया है तो डिफिनेटली आपका खाना एकदम बैलेंस हो जाएगा और आपकी स बैलन्स डायट रहेगा बैलन्स डायट है सहत अच्छी है आप रिगुलर चालीज मिट के एक्सराइज कर रहे है आपको तंबा को पान बीडी सिग्रेट के आदत नहीं है शराब पीते नहीं है और क्या चाहिए अच्छी सहत के लिए आपकी सहत 90 साल की उमर भी 30 साल के दि रक्तमाई का अच्छी रहेंगी तो नैचरली पेनिस के तरफ ब्लेड फ्लू जो है वह अच्छा रहेगा और इरेक्शन आने में कोई प्रॉब्लिम नहीं होगा आपका दिमाग एक्दम शान्त रहेंगा रिलाक्स रहेगा और आम आपका सेक्शुल लाइफ फुली हुल फुल